हेलो फ्रेंड, गुड इवनिंग। आप सब कैसे हैं फ्रेंड? मैं आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। हाँ तो फ्रेंड, एक बहुत अच्छा REQUIREMENT है और आपसे मैं बता दूँ कि फ्री REQUIREMENT है। जैसे हमको मालूम चला तो वैसे सोचा कि आप लोग से शेयर किया जाए, वीडियो बनाकर आप लोग को बताया जाए। तो फ्रेंड फाइनली बहुत अच्छा REQUIREMENT है और एकदम फ्री REQUIREMENT है, यानी कि एक भी रुपया आपको सर्विस चार्ज नहीं भरना है इसमें, ठीक है। क्योंकि हमारे बहुत से भाई लोग का कमेंट आ रहा है, एक सर्बिया का मैं REQUIREMENT के बारे में डाला था फ्री REQUIREMENT, तो उसमें आप लोगों का बहुत कमेंट आया है कि प्लीज़ ऐसा ही वीडियो बनाइए और जैसे फ्री REQUIREMENT आए तो हम लोगों को वीडियो बनाकर इन्फॉर्मेशन दीजिए। तो मैं बहुत से लोगों से कमेंट भी किया था कि जैसे ही दूसरा कोई फ्री REQUIREMENT आएगा और अच्छी ऑफिस का आएगा, फ्रेंड मैं कोई भी ऑफिस के बारे में नहीं बताता हूं क्योंकि इंडिया में हज़ारों लाखों ऑफिसें हैं, लेकिन जो भी सर्टिफाइड ऑफिस है गवर्नमेंट से उसका लाइसेंस मिला है वो ऑफिस के बारे में ही बताता हूं। और ख़ास तौर में जो बंदे वहां से गए हैं फ्री में, जिनसे बात हुआ है, जिसका को, को पासपोर्ट नहीं फंसा है कभी भी, और जो भी पासपोर्ट लगाए हैं उनका काम हो गया है। और सबसे बड़ा चीज़ है कि ये फ्री REQUIREMENT है, ठीक है ना। तो इसके बारे में सोचा कि आप लोग से शेयर किया जाए। तो फ्रेंड फाइनली हम बताऊं, बताएंगे, यानी कि मैं बताऊंगा कि कौन से ऑफिस में REQUIREMENT है और क्या-क्या ट्रेड का, यानी कि क्या-क्या पोस्ट का REQUIREMENT है और कितना नॉइज, यानी कि कितने लोग चाहिए जिस पोस्ट, पोस्ट का REQUIREMENT है, ठीक है ना। और कितना एक्सपीरियंस मांगता है, यानी कि उस फील्ड में, यानी कि उस जॉब में आपको कितने साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, माने क्या-क्या क्राइटेरिया उसमें है जो फॉलो करना है। अगर आपके पास ये है तो समझिए टोटल मैं आप डिटेल में मैं पूरा बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा, क्योंकि ये देखिए फ्रेंड मैं ऐसे कोई वीडियो नहीं बना देता हूँ, ये फ्री REQUIREMENT एकदम है, ठीक है ना। और समझ लीजिए मैं पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ, एक भी रुपया आपको सर्विस चार्ज नहीं लगेगा, ठीक है ना। तो फ्रेंड अभी तक आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन घंटी दबा दीजिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो फ्रेंड सबसे पहले मैं बता दूं कि ये REQUIREMENT है QATAR के लिए, ठीक है ना, QATAR के लिए REQUIREMENT है। और आपसे मैं बता दूं कि देर ना करते हुए कि जो कंपनी है वो है क्यूकॉन कंपनी, ठीक है ना, क्यूकॉन कंपनी। मैं पिछले हफ्ते में वीडियो भी बनाया था कि QATAR की 10 बेस्ट कंपनियों में क्यूकॉन का भी नाम आता है, ठीक है ना। और ये भी मैं बताया था उस वीडियो में, जो लोग नहीं देखे हैं जाकर देख भी लीजिएगा कि क्यूकॉन कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लेती है, क्योंकि हर महीने में इसका REQUIREMENT आता है, यानी कि इतने बंदे जाते आते हैं इस कंपनी में कि पूछिए मत, बराबर शॉर्ट डाउन, बराबर लॉन्ग टर्म REQUIREMENT इसका बराबर चलता है। और ख़ास तौर में फ्री REQUIREMENT तो पूछिए मत, ठीक है ना। तो ये क्यूकॉन कंपनी का REQUIREMENT है QATAR के लिए, ठीक है। तो ध्यान से सुनिए कि क्या-क्या ट्रेड का REQUIREMENT है, और ये भी मैं बताऊंगा कि कौन से ऑफिस में है, कहाँ पे है और क्या-क्या डेट का है, यानी कि शॉर्टलिस्टिंग कब है, फाइनल क्लाइंट इंटरव्यू। तो ध्यान से सुनिए। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि ये लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट के लिए भी है और शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट के लिए भी है, ठीक है ना। शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट फ्रेंड मैं बता दूं कि जो 6 से 9 महीना तक के लिए होता है उसको हम लोग शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट बोलते हैं, ठीक है ना। और लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट मतलब कि एक साल से दो साल से ऊपर तक का जो प्रोजेक्ट जाए, मैंने फाइनली एक साल से ऊपर जाए, दो साल तक रहे, तीन साल तक रहे, पाँच साल तक रहे, दस साल तक रहे, तो उसको हम लोग लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट बोलते हैं, जिसमें एम्प्लॉयमेंट वीज़ा लगता है। और शॉर्ट टर्म के लिए विजिट वीज़ा पे भी आप जा सकते हैं, ठीक है ना। छः से नौ महीना तक का वीज़ा लगता है। तो देर ना करते हुए अभी मैं बता रहा हूँ कि कौन कौन सा ट्रेड का रिक्वायरमेंट, तो ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले सीनियर से स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड एरिया कोऑर्डिनेटर का रिक्वायरमेंट है, फर्स्ट नंबर है एरिया कोऑर्डिनेटर का रिक्वायरमेंट। इसके बाद आता है सुपरवाइजर का। हमारे बहुत से भाई लोग इंजीनियर सुपरवाइजर के ट्रेड के भी कमेंट करते हैं, और मैं तो ज़्यादातर लेबर ट्रेड का मैं बनाता हूँ वीडियो, मैकेनिकल का, लेकिन सुपरवाइजर इंजीनियर सेफ्टी अफसर भी बहुत लोग कमेंट करते हैं। तो ध्यान से सुनिए, सुपरवाइजर में क्या क्या सुपरवाइजर का ए, मतलब क्या क्या ट्रेड के सुपरवाइजर का अभी ये रिक्वायरमेंट है, टोटल फ्री रिक्वायरमेंट, ठीक है ना। तो मैकेनिकल सुपरवाइजर भी चाहिए, ठीक है ना, इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर भी चाहिए, यानी कि mechanical supervisor, electrical supervisor, instrument supervisor, ठीक है ना, और रिगर सुपरवाइजर, रिगिंग सुपरवाइजर भी चाहिए, ठीक है ना। इसके बाद से पाइपिंग सुपरवाइजर चाहिए, यानी कि एक बार और मैं रिपीट कर दूं कि mechanical supervisor, electrical supervisor, rigging supervisor, instrument supervisor और पाइपिंग सुपरवाइजर, ठीक है। और जो जितना बंदे ये चाहिए, आपसे मैं बता दूं कि 300 नॉइज, यानी कि 300 बंदे, यानी कि 300 बंदे इसमें चाहिए ये काम के लिए, 300 बंदे यानी 300 सुपरवाइजर चाहिए पूरा डिपार्टमेंट का मिलाकर, ठीक है ना, 300 सोच लीजिए, ठीक है। इसके बाद से टेक्नीशियन के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है ना, कि क्या क्या ट्रेड का टेक्नीशियन इसमें चाहिए, ठीक है ना। तो ध्यान से सुनिए, क्योंकि टेक्नीशियन तो सबसे ज़्यादा कमेंट करते हैं और सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट मैं बता दूं कि टेक्नीशियन का ही रहता है। और इंडिया में सबसे ज़्यादा समझ लीजिए ट्रेड टेक्नीशियन का ही है। लोग सबसे ज़्यादा टेक्नीशियन में सोचते हैं काम करने के लिए, क्योंकि हाई स्कूल इंटर कोई भी चला जाता है, टेक्नीशियन का काम सीख लेता है, कोई भी मतलब आ जाता है। बाकी इंजीनियर सुपरवाइजर जो बड़ा बड़ा पोस्ट है, क्यूसी सेफ्टी, इसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए, डिप्लोमा चाहिए, आईटीआई चाहिए। लेकिन इसके लिए मैं बता दे रहा हूँ कि टेक्नीशियन में मैकेनिकल, ठीक है ना, स्टेटिक, जो भाई लोग इस ट्रेड से काम करते हैं वो जानते हैं, मैकेनिकल स्टेटिक चाहिए। इसके बाद से वाल और रोटिंग का, ठीक है ना, वाल और रोटिंग का मैकेनिकल, ये तीनों, ठीक है ना। इसके बाद से इलेक्ट्रिकल चाहिए, ठीक है ना, इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन चाहिए, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन चाहिए। इसके बाद से इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन, एक बार और मैं रिपीट कर दूं कि मैकेनिकल टेक्नीशियन, स्टेटिक, ठीक है ना, वाल और रूटिंग का जानकारी होना चाहिए। इसके बाद से इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन चाहिए और इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन चाहिए, ठीक है ना। ये भी जो है रिक्वायरमेंट थ्री हंड्रेड नॉइस, यानी कि तीन सौ बंदे चाहिए स्टेट में भी, ठीक है ना। और इसके बाद से मैं बता रहा हूँ कि फीटर कितना चाहिए, फीटर का भी है, तो पाइप फीटर चाहिए, इंस्ट्रूमेंट फीटर चाहिए और पाइप फैब्रिकेटर चाहिए और रिगर चाहिए। एक चीज़ और मैं बीच में बता रहा हूँ कि ध्यान से सुनिए और पूरा वीडियो देखिए, स्किप मत कीजिए। मैं आप लोग के हेल्प के लिए वीडियो बनाता हूँ फ्रेंड, ठीक है ना। जो ऑफिस में बताने वाला हूँ, समझ लीजिए कि ये मुंबई की टॉप ऑफिस है, यानी कि बेस्ट ऑफिस है। मैं कोई भी वीडियो और किसी भी ऑफिस का मैं प्रचार नहीं करता हूँ। मैं मेरा मकसद सिर्फ आप का हेल्प करने का है, यानी कि जो भी हमारे गरीब भाई है, गरीब फ्रेंड है, उनको वो विदेश में बिना पैसा भर के कैसे आए। जो भी भाई लोग समझ लीजिए कि मैं पिछले वीडियो में बनाया, बताया था कि जो रिक्वायरमेंट था वो ऑफिस में वो लोग गए तो उन लोग को जानकारी होगा कि कुछ भी भाई लोग का अगर सिलेक्शन होगा तो बहुत से लोग कमेंट भी किए थे कि हाँ हम गए थे, हमारा सिलेक्शन भी हुआ। तो समझ लीजिए कि मेरा मकसद यही है कि जितना भी फ्री REQUIREMENT है, और ये जो फ्री REQUIREMENT बता रहा हूँ, एक भी रुपया आपका सर्विस चार्ज नहीं लगेगा, क्योंकि MUMBAI की टॉप ऑफिस है, ठीक है ना। मैं अपना प्रचार के लिए और मेरा कोई क्या बोलते हैं मैन पावर नहीं है, कोई ऑफिस नहीं है कि ये नहीं है कि किसी सेटिंग है कि हाँ मैं यहाँ वीडियो बनाकर वहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर डाल के, नहीं। मेरा मकसद ये है कि फ्री REQUIREMENT एकदम फ्री, ठीक है ना। जैसे मैं आया हूँ यहाँ पे अभी बेक्टल कंपनी में एकदम फ्री में, हम लोग का एक रुपया सर्विस चार्ज नहीं लगा, न न वीज़ा का पैसा लगा, न टिकट का पैसा लगा, न न लगा, न जो हम लोग मेडिकल कराए उसका न पैसा लगा। तो मैं भी सोचता हूँ कि मेरे जैसे भी हज़ारों लाखों लोग हैं इंडिया में, करोड़ों का जनसंख्या है, अब बहुत से भाई लोग के पास पैसा नहीं है, गरीब है। तो मैं सोचता हूँ कि जैसे मैं आया हूँ वैसे अच्छी अच्छी ऑफिस से आप लोग को जानकारी दिया जाए कि आप भी फ्री में जाए और जाकर पैसा कमाए। एक चीज़ और मैं बता रहा हूँ, बहुत से भाई लोग का कमेंट आता है कि भाई फ्री में कौन भेजता है, अभी भी कमेंट आया है, ठीक है ना। मैं सर्बिया का लिए डाला हूँ तो उस पर भी कमेंट है। तो भाई आपको जानकारी नहीं है, मुझे भी जानकारी नहीं था, यहाँ तक कि मैं भी अच्छी अच्छी कंपनी में और आठ साल काम कर लिया तो भी जानकारी नहीं था। डोरसल में, अलमाना में, ठीक है ना, लम्प्रेल में अच्छी अच्छी कंपनी काम किया तो भी जानकारी नहीं था कि फ्री में भी कोई कंपनी भेजती है। लेकिन अभी मैं आया हूँ तो हमको जानकारी अभी हो गया है, ठीक है ना। और इस पर वीडियो बनाता हूँ, मैं बराबर सर्च करता हूँ तो हमको जानकारी है। ये चीज़ आपको जानकारी नहीं थी, इसीलिए मैं आप लोग को भी बताता हूँ, इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि आप लोग भी फ्री में आ सकते हैं, ठीक है ना। तो आगे मैं बता रहा हूँ कि और क्या क्या ट्रेड का है। तो फिटर में पाइप फिटर है, पाइप फैब्रिकेटर है, ठीक है ना, रिगर है, बैक्समैन है, ठीक है ना, pipe fitter, pipe fabricator, rigger, banksman, ठीक है ना, ध्यान से सुनिए। और लीड रिगर यानी कि रिगर का जो चार्जेंट जैसे बोला जाता है वो लीड करने वाला वो है, लीड रिगर है। और जनरल मैकेनिक, जनरल मैकेनिकल है, सीनियर मैकेनिकल फिटर, ठीक है ना, इसका REQUIREMENT है। और आपसे मैं बता दूं कि 400 नॉइज यानी कि 400 बंदे चाहिए ये ट्रेड का, 400। मैं बता दे रहा हूँ एक बार और कि क्यूकॉन एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लेती है और क्यूकॉन कंट्रैक्टर है यानी कि कंपनी है, सब कॉन्ट्रैक्टर यानी कि सप्लाई कंपनी नहीं है। एक चीज़ और मैं रिपीट करता रहा हूँ, कपलाई सप्लाई और कंपनी में बहुत बड़ा अंतर होता है, ठीक है ना फ्रेंड। तो ये जो भी REQUIREMENT लेगी ये बड़ी बड़ी समझ लीजिए ज़्यादा ज़्यादा REQUIREMENT रहेगा, ठीक है ना। तो 400 बंदे चाहिए, ठीक है ना, 400 बंदे। और फाइनल पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि समझ लीजिए कि जो भी हमारे भाई लोग ये इस ऑफिस में पहुंच गए और उनका सिलेक्शन हो गया तो एक रुपया सर्विस चार्ज नहीं लगेंगे, नहीं लगेगा और वो QATAR में जाकर कमाएंगे। हमारा मकसद सिर्फ यही है कि आप फ्री में जाए, कम पैसा भर के जाए और जाकर आप कमाए। जो इससे भी फ्री REQUIREMENT रहता है मैं तुरंत सोचता हूँ कि आप लोग से शेयर किया जाए, इन्फॉर्मेशन दिया जाए, ठीक है ना, क्योंकि हज़ारों लाखों लोग वेट करते हैं, ठीक है ना। सिर्फ मेरे वीडियो पर नहीं, बहुत से लोग के वीडियो पर वेट करते हैं कि कोई फ्री REQUIREMENT निकलेगा तो कोई बताएगा, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो ट्रेड है वो है पी टी डब्ल्यू कोऑर्डिनेटर का पीटीडब्ल्यू कोऑर्डिनेटर, ठीक है ना। तो पीटीडब्ल्यू कोऑर्डिनेटर में मैं बता रहा हूँ कि फायर और होल वाचर, ठीक है ना, चाहिए, परमिट होल्डर चाहिए दो सौ, टू हंड्रेड नॉइज, यानी कि दो सौ बंदे चाहिए पीटीडब्ल्यू कोऑर्डिनेटर में, ठीक है ना, जो परमिट रिसीव करते हैं और परमिट जमा करते हैं। बिना परमिट का, विदाउट परमिट का कोई काम नहीं होता। यहाँ तक मैं भी हूँ सऊदी अरब में, तो हम लोग भी मेट्रो या एम प्रोजेक्ट में बिना परमिट का काम नहीं होता। परमिट चाहिए, चाहे आप बेडरूम में काम कीजिए, चाहे इलेक्ट्रिकल रूम में काम कीजिए, चाहे एनर्जाइज रूम में काम कीजिए, कहीं पे भी कीजिए, तो यहाँ पे अथॉरिटी बैठता है, वो परमिट निकालता है, वो लोग चेक करता है कि हाँ वहाँ पे काम करने लायक हैं कि नहीं। तो ये परमिट होल्डर का भी अभी परमिट कोऑर्डिनेटर का REQUIREMENT है, ठीक है ना, पीटीडब्ल्यू का, ठीक है ना। उसके बाद से फायर का, होल वाचर का, परमिट होल्डर का 200, ठीक है ना। अब मैं बता दूं कि सेफ्टी लीड सुपरवाइजर, यानी कि जो भाई लोग सेफ्टी अफसर है वो लोग को लीड जो करता है उनका सुपरवाइजर का REQUIREMENT है। इसके बाद से सेफ्टी अफसर का भी REQUIREMENT है। तो जो भी हमारे सेफ्टी भाई लोग हैं वो लोग के लिए भी अच्छा खुशखबरी है और वो लोग भी फ्री में जा सकते हैं, ठीक है ना। अगर ये आप इस पर पहुंच गए और अपना शॉर्ट लिस्टिंग अभी मैं बताऊंगा शॉर्ट लिस्टिंग और इंटरव्यू के बारे में, तो वीडियो ध्यान से देखिए। और मैं फाइनल अब मैं बता दे रहा हूँ, वीडियो लंबा ना करते हुए कि शॉर्ट लिस्टिंग का जो डेट है वो 90 फरवरी से चालू है। फ्रेंड देखिए, आप लोग बहुत लोग का कमेंट आता है कि वीडियो एक बैक बताते हैं, तो जैसे हमारे पास मैसेज आता है कोई भी, ठीक है ना, या मैं डेली एग्रीमेंट पेपर चेक करता हूँ, ठीक है ना, चूँकि कोई कल कुछ काम था तो नहीं चेक कर पाया, आज जैसे मैं चेक किया, आज है ट्वेंटी फरवरी, तुरंत हमको मालूम चला अभी डेट भी है, ठीक है ना। बहाना मत बनाइएगा, अभी शॉर्ट लिस्टिंग का शॉर्ट लिस्टिंग हो रहा है। शॉर्ट लिस्टिंग का मतलब होता है कि अपना CV, passport, experience certificate, biodata सब ले जाकर वहाँ पर जमा करना, चेक कराना, ठीक है ना। बहुत से भाई लोग, लाखों हजारों लोग हमेशा मुंबई में वेट करते हैं, तो वो लोग तुरंत ऑफिस पे पहुंच जाएगा। मैं बता रहा हूँ कौन सा ऑफिस पे है और शॉर्ट लिस्टिंग अपना करा लीजिए। Final date, final client interview short listing के बाद होता है, ठीक है ना। यहाँ तक मैं भी बेक्टल कंपनी में आया हूँ तो हम लोग का पहले शॉर्ट लिस्टिंग हुआ और घर से मैं दो बार गया मुंबई में, दो बार आया। तो भाई देखिए, बहाना नहीं चलेगा, बहाना नहीं बनाना चाहिए। अगर मैं दो बार गया तो आप नहीं जा सकते हैं, आप भी जा सकते हैं, ठीक है ना। तो शॉर्ट लिस्टिंग का जो डेट है उन्नीस फरवरी से लेकर तेईस फरवरी तक है, ठीक है ना। तेईस फरवरी तक शॉर्ट लिस्टिंग चलेगा। और मैं देर न करते हुए मैं बता दूं कि ऑफिस का नाम कौन से ऑफिस में है, तो वो है सीगल इंटरनेशनल ऑफिस, ठीक है ना, सीगल इंटरनेशनल ऑफिस। मैं ऑफिस का पूरा डिटेल और लैंडलाइन नंबर, फ़ोन नंबर नहीं दे सकता क्योंकि मैं एजेंट कोई नहीं हूँ, लेकिन बहुत से हमारे भाई लोग का, हज़ारों भाई लोग का कमेंट आता है कि प्लीज़ फ़ोन नंबर दीजिए, क्योंकि वो लोग गूगल से भी नहीं निकाल सकते हैं। तो मैं सोचा कि क्यों ना उन लोगों का हेल्प किया जाए। मेरा मकसद यही है कि सिर्फ आप लोग का हेल्प किया जाए, ठीक है ना। ये नहीं कि कोई कंपनी का, कोई ऑफिस का प्रचार करने का, इसलिए कि इसके पहले मैं ऑलरेडी सिंक्लस ऑफिस, जो ऑफिस से मैं आया हूँ FREE REQUIREMENT, उसका वीडियो बनाया था। अभी मैं सीगल का वीडियो बना रहा हूँ, सीगल ऑफिस का, क्योंकि ये भी FREE REQUIREMENT है। तो जो भी मैं ये नहीं, जो अच्छा आपके लिए रहेगा, अच्छा FREE REQUIREMENT रहेगा, उसके लिए मैं वीडियो हमेशा बनाऊंगा, हमेशा डालाऊँ डालूंगा, क्योंकि हमारा मकसद यही है कि जो भी हमारे गरीब भाई है, जो भी हमारे फ्रेंड है, जो हमसे जुड़े हैं, जहाँ तक हमारा वीडियो डालता है, इसलिए मैं कहता हूँ बार बार कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारा वीडियो शेयर कीजिए कि कोई भी गरीब भाई का हेल्प हो जाए। चूँकि आपके पास ये ट्रेड का इन्फॉर्मे ट्रेड नहीं है, दूसरे कोई भाई के पास है, तो अगर शेयर हो जाएगा तो कोई भी भाई का हेल्प हो जाएगा ना यार, किसी का हेल्प हो जाएगा तो हमारा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाएगा और वो बंदा चला जाएगा, जाकर फ्री में कमाए कमाने लगेगा, एक भी रुपया उसका नहीं लगेगा, वीज़ा का ना टिकट का ना मेडिकल का, तो वो भी तो याद करेगा ना कि आपके शेयर के वजह से, तो आपका भी योगदान रहेगा और मेरा भी रहेगा, ठीक है ना। तो एक चीज़ और मैं फाइनल बता दूँ एड्रेस बताने से पहले कि फाइनल इसमें चाहिए C G C all candidate have degree diploma I T I fitter with five से एट ईयर्स टोटल एक्सपीरियंस, यानी कि पाँच से आठ साल का गल्फ का और इंडिया का मिलाकर एक्सपीरियंस चाहिए। उसके बाद से जो ऊपर का सीनियर पोस्ट का ट्रेड है उसमें डिप्लोमा और आईटीआई डिग्री होना चाहिए, ठीक है ना। ये ध्यान में रखिएगा, जिसके पास होगा वही जाइएगा। GCC shutdown turn around experience in oil gas project, यानी कि गल्फ का जो एक्सपीरियंस होगा चाहे इंडिया का, वो oil gas large refinery project का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है ना, तो ही आप जाइएगा। ये ना कि आप मेट्रो प्रोजेक्ट में काम किए हैं, चाहे मेट्रो स्टेशन में काम किए हैं या बिल्डिंग लाइन में काम किए हैं, तो आप मत जाइएगा, आपका सिलेक्शन नहीं होगा। पहले मैं बता दे रहा हूँ, जो लोग प्लांट लाइन में काम किए हैं, ऑयल में, गैस में, रिफाइनरी प्रोजेक्ट में, वो लोग जाइएगा, उनका ही सिलेक्शन होगा, ठीक है ना। और फाइनली देर न करते हुए, क्योंकि चूँकि वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है, तो इसलिए देर न करते हुए एड्रेस मैं बता रहा हूँ, ठीक है। एड्रेस है फ्रेंड सीगल इंटरनेशनल, ठीक है ना, पूरा एड्रेस सुनिए, सीगल इंटरनेशनल एलएलपी चार सौ पाँच वेली वेलिंगटन बिजनेस पार्क सेकेंड, ठीक है ना। सीगल इंटरनेशनल एलएलपी चार सौ पाँच Wellington business park second near metro station, ठीक है ना, मारोल अंधेरी, ठीक है ना, ईस्ट मुंबई 59, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर ध्यान से सुनिए, ठीक है ना, कॉन्टैक्ट नंबर ध्यान से सुनिए, लैंडलाइन नंबर है। और कुछ लोग बोलते हैं कि फ़ोन नहीं उठाते हैं, भाई कभी खाने का टाइम रहता है, कभी सुबह में ऑफिस का टाइम सिक्स सॉरी टेन से लेकर और फाइव या सिक्स तक रहता है, ठीक है ना, तो उसके बीच में कीजिएगा और खाने के टाइम में मत कीजिएगा। इसका लंच रहता है एक से दो बजे के बीच में, उसमें मत कीजिएगा। और दस बजे से पहले कभी फ़ोन मत कीजिएगा, हो सके तो ग्यारह बजे के बाद कीजिए, ठीक है ना, बीच में या तीन चार बजे के बाद कीजिए, ठीक है ना। ये ना कि खाने में और नौ बजे ही फ़ोन कर देंगे तो कोई रिसीव नहीं करेगा, क्योंकि ऑफिस में कोई नहीं रहता है, ठीक है ना। तो फाइनली जो नंबर है landline number zero double two, note कर लीजिए, zero double two four six one six double two seven one seven two seven five, ये पूरा नंबर मैं बता दिया। एक चीज़ ध्यान में रखिए, zero double two four six one six double two seven one, ये नंबर है। अगर सेवन वन लास्ट वाला नंबर अगर नहीं लग रहा है तो सेवन टू लास्ट में हटाकर सेवन वन सेवन टू लगा सकते हैं। सेवन टू भी नहीं लगेगा तो सेवन सेवन थ्री लगाएंगे, ठीक है ना, सेवन थ्री, ठीक है ना। तो ये नंबर है, ठीक है ना।
तो ये REQUIREMENT है फ्रेंड, और आपसे बता दूं कि शॉर्ट लिस्टिंग चल रहा है, अभी जो डेट है 23 तक चलेगा। और आज है आपसे मैं बता दूं कि 20 तारीख यानी कि 20 फरवरी। तो फ्रेंड अभी भी चांस है आप निकल जाइए, 23 तारीख बहुत लंबा है और शॉर्ट लिस्टिंग चल रहा है, फाइनल क्लाइंट इंटरव्यू नहीं है, यानी कि पूरा आपका चांस है समझ लीजिए, ठीक है ना। फ्री में आने का एक भी रुपया सर्विस चार्ज नहीं लगेगा। मैं बता दूँ कि मुंबई की टॉप ऑफिस है। सबसे पहले मैं बताता हूँ कि सीगल और सिंकलस ऑफिस, ये टॉप ऑफिस है, हमेशा फ्री REQUIREMENT आता है, ठीक है ना। तो फ्रेंड वीडियो को लंबा ना करते हुए वीडियो का द एंड यहीं पे करते हैं। आई होप कि हमारा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा, और अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए good bye, good bye, bye bye.